दोस्तों 75 साल हो चुके हैं देश आजाद हुए, लेकिन अफसोस हमारे देश का मीडिया आज भी पूरी तरीके से गुलाम बना बैठा है। जहां पर आज प्रधानमंत्री मोदी independence day की स्पीच दे रहे थे, हमारे देश का मीडिया जो है उसको कवर तो कर ही रहा था, लेकिन साथ ही साथ एक टूल किट बाकायदा चलाने का काम कर रहा था। और वो टूल किट क्या था ये आपको दिखाने का काम करूंगा इस वीडियो में। साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि प्रधानमंत्री मोदी ने अपने भाषण में क्या फेकम फांकी करने का काम किया है और किस तरीके से वो सारी बातें एक ढकोसला है। साथ ही आपको ये भी दिखाऊंगा कि आज जहां पर पूरा देश आजादी का जश्न मना रहा है, किस तरीके से भक्त जो है वो किसी और बात का ही यहां पर जश्न मनाने में जुटे हुए हैं। सारी चीजें इस वीडियो के अंदर, इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और हां, पहले लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने से यूट्यूब ऐसी वीडियोस को और ज्यादा लोगों तक पहुंचाने का काम करता है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का bhaktology के एक और नए एपिसोड में। और आज bhaktology के स्पेशल एपिसोड में हम लोग बात करेंगे नरेंद्र मोदी की फेकम फाकी के बारे में। सबसे पहले तो भाई आज independence day था, independence day है आज, और नरेंद्र मोदी ने यहां पर एक स्पीच देने का काम किया। सबसे पहली स्पीच की हाईलाइट आपको बता देता हूं, ये थी कि आज नरेंद्र मोदी ने फाइनली 100 लाख करोड़ का जिक्र नहीं किया। जी हां, पिछले 3 साल से नरेंद्र मोदी 100 लाख की लॉलीपॉप खिलाने का काम कर रहे थे और इस साल नरेंद्र मोदी ने भक्तों को वो लॉलीपॉप नहीं दी, लेकिन उसकी जगह एक और लॉलीपॉप यहां पर देने का काम किया। सबसे पहले आपको दिखाना चाहता हूं कुछ हाइलाइट्स एएनआई के माध्यम से, जहां पर नरेंद्र मोदी ने क्या बोला जरा देख लीजिए। We always remember Lal Bahadur Shastri ji slogan जय जवान जय किसान। Later Atal Bihari Vajpayee ji, ji added Jai Vigyan to this slogan. Now there is another necessity to add Jai Anusandhan, research and innovation. जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान, कर दिया ना हर चीज का नुकसान। यहां पर नरेंद्र मोदी ने सिर्फ अपना नाम इन महान लोगों के साथ जोड़ने के लिए कुछ भी बोलने का काम कर दिया। नरेंद्र मोदी जी प्लीज इस तरीके की बचकानी हरकतें मत करिए, क्योंकि रिसर्च जो है, जो आप बात कर रहे हैं अनुसंधान, रिसर्च, इनोवेशन, ये विज्ञान का ही एक पार्ट होता है। लेकिन जो लोग नहीं पढ़ाई करते या फिर जो लोग गोबर ज्ञान के बारे में बात करते हैं वो डेफिनेटली उनको क्या पता होगा। यहां पर आगे आपको बढ़ के दिखाना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी के दो और चीजें निकलकर यहां पर बहुत ज्यादा इस टाइम पर चल रही हैं, सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही हैं, जहां पर उन्होंने बोला कि देश के सामने दो बड़ी चुनौतियां हैं, पहली है भ्रष्टाचार, दूसरी चुनौती है भाई भतीजावाद और परिवारवाद। भाई दूसरी चुनौती भाई भतीजावाद परिवारवाद, इसका पूरा सॉल्यूशन है मेरे पास मोदी जी। आप आज ही जय शाह को बीसीसीआई से हटा दीजिए और इस बात को प्रूव कर दीजिए कि आप भाई भतीजावाद के खिलाफ,
ए, सफेद कपड़ा ओ।
और अगर आप ऐसा नहीं करते तो भाषणबाजी मत करिए। साथ ही तीसरी प्रॉब्लम भी बताना चाहता हूं दोस्तों। तीसरी प्रॉब्लम है भारतीय जनता पार्टी, जो कि शायद नरेंद्र मोदी यहां पर नहीं बोल पाए होंगे। आगे आपको दिखाना चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी ने अब जो है एक नया लॉलीपॉप किस तरीके से दे दिया है देश की जनता को।
अपनी स्क्रीन पर देखिए, रूबिका लियाकत ने भी इसको ट्वीट करने का काम किया। पांच प्रण शक्ति को लेकर आजादी के 100 साल पूरे करने हैं, यानी कि आजादी के 75 साल पूरे करने पे घर दिया जाएगा, मकान दिया जाएगा, लॉलीपॉप्स दी जाएंगी। उससे अब जो गोल है वो शिफ्ट करने का काम कर दिया यहां पर नरेंद्र मोदी ने। पहला यहां पर गोल रखा गया विकसित भारत, यानी कि 100 साल 2047 तक विकसित भारत हो जाएगा। गुलामी का एक भी अंश नहीं रखना है। कौन बोल रहा है ये बात, मुझे तो हंसी आ रही है इसके ऊपर। उसके आगे कहा गया है कि विरासत पर गर्व होना चाहिए। उसके आगे जो पॉइंट है उसको पढ़ने के बाद आप अपना सर जो है दीवार में पीटने का काम करेंगे। एकता और एकजुटता, 100 साल पूरे होने पे एकता और एकजुटता की बात करी गई और वो पार्टी जो है देश का पूरी तरीके से विभाजन करने पर तुली हुई। और पांचवी चीज है नागरिकों का कर्तव्य, ये नरेंद्र मोदी ने बताने का ये सब काम किया। नागरिकों का कर्तव्य तो बार-बार आपको याद दिलाया जाएगा, लेकिन सरकार को जो चीजें करनी है वो इसी तरीके से भुला दी जाएंगी, जैसे कि 2022 के गोल भुला दिए गए हैं। और जैसे कि मैंने बताया, लॉलीपॉप्स, नई नई लॉलीपॉप्स यहां पर दी जा रही हैं। पहले कहा जाता था 75वीं वर्षगांठ पे हम लोग सबको घर दे देंगे, हर गरीब का अपना घर होगा और फलानी ढिमकानी बातें। उन बातों के बारे में आज की डेट में बात भी नहीं करी जा रही है। क्या आपको पता है कि 80 मिनट के भाषण में जो महंगाई का शब्द है वो पीएम मोदी ने एक बार भी नहीं बोला, रोजगार के ऊपर एक भी शब्द नहीं बोला, काले धन के ऊपर एक भी शब्द नहीं बोला, भ्रष्टाचार के ऊपर बात करी तो ऐसी ऐसी बातें करी कि सबको जो है हंसी आ गई पूरी तरीके से। इसके अलावा आपको दिखाना चाहता हूं कि अब इसके ऊपर जो पूरा टूल किट चल रहा था वो क्या था। यहां पर जितने भी पत्रकार थे जब नरेंद्र मोदी भाषण दे रहे थे वो टूल किट चलाने में बिजी थे। आपको दिखाना चाहता हूं आपकी स्क्रीन के ऊपर रूबिका लियाकत का और कुछ और पत्रकारों का ट्वीट, जो कि साफ दिखाता है कि हमारे देश की मीडिया कितनी बड़ी गुलाम है। रूबिका का ट्वीट देखिए, बयासी मिनट का भाषण पीएम मोदी का, धारा प्रवाह और वो भी बगैर टेलीप्रॉम्प्टर के। आगे लिखा गया विधा, वैधानिक चेतावनी, कमजोर दिल वाले कवच लगा लें टूट ना जाए। उसके अलावा आपको दिखाना चाहता हूं, अमीश देवगन ये लिखते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी ने लाल किले की प्राचीर से लगातार नौवीं बार स्वतंत्रता दिवस पर देशवासियों को संबोधित किया है। खास बात यह है कि उन्होंने लाल किले पर बुलेट प्रूफ शील्ड का इस्तेमाल नहीं करा, ये फैक्ट है। और इस तरीके से एक बहुत बड़ा टूल किट चलाया जा रहा था कि देखो भाई प्रधानमंत्री मोदी की कितनी बड़ी उपलब्धि है कि उन्होंने बिना टेलीप्रॉम्प्टर के भाषण देने का काम किया। स्मिता प्रकाश जो कि एएनआई की काफी बड़ी पत्रकार हैं, उन्होंने भी इस चीज को ट्वीट किया कि only talking points on paper, PM Modi has no teleprompter, words straight from the heart, he is making a stirring speech, emphasis on exact points, mother of democracy, the horrors of partition, his own desires to work for all Indians. मतलब आज के डेट में हमारे देश के प्रधानमंत्री की उपलब्धि ये नहीं है कि उन्होंने देश में विकास कर दिया है या फिर देश की गरीबी खत्म कर दी है या हर गरीब को मकान दे दिया है, एजुकेशन और मेडिकल फैसिलिटीज अच्छी कर दी है। ये उपलब्धि बन चुकी है कि देश के प्रधानमंत्री ने बिना बिना टेलीप्रॉम्प्टर के स्पीच देने का यहां पर काम किया। शर्म आनी चाहिए इन चाटुकारों को। इसके अलावा आपको दिखाना चाहता हूं, भयंकर इस टाइम पर टूल किट चल रहा है और जहां पर आजादी का जश्न पूरा देश मना रहा है। भक्त जो हैं वो इस चीज को सेलिब्रेट कर रहे हैं कि आज फाइनली पापा ने बिना टेलीप्रॉम्प्टर के स्पीच दी है और पूरा हैशटैग एक ट्रेंड चल रहा है इसके ऊपर। आपको दिखाना चाहूंगा, अनिमेश देव हैं, ये भी यही बात कर रहे हैं कि PM Modi goes old school, ditches teleprompter for Independence Day speech. इसके अलावा आपको दिखाना चाहूंगा, पल्लवी घोष भी बात कर रही है कि पीएम मोदी ने कितना स्ट्रॉन्ग अटैक किया है। उसके अलावा कई सारे ट्वीट्स हैं जो आपको टेलीप्रॉम्प्टर के अंदर दिख जाएंगे, हैशटैग के अंदर, जहां पर भक्त इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं कि वाह वाह वाह, ताली पीटो, पापा ने बिना टेलीप्रॉम्प्टर के आज स्पीच देने का काम किया है। और वो स्पीच में कितनी लॉलीपॉप्स थी ये साफ साफ मैंने आपको यहां पर बताने का काम कर दिया। तो ये थी आज की स्पीच और आज किस तरीके से देश का हमारा मीडिया गुलाम बना है और आखिरकार किस आजादी की यहां पर बात करी जा रही है। जो भारतीय जनता पार्टी, जो नरेंद्र मोदी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, उनके अपने भक्त इस टाइम पर हिंदू राष्ट्र का कॉन्स्टिट्यूशन लिखने का काम कर रहे हैं। इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बनाने का काम करूंगा और इसके ऊपर भक्त अपने व्हाट्सएप ग्रुप में क्या डिस्कशन कर रहे हैं आपको यह भी बताने का काम करूंगा एक अलग से वीडियो में। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको यह बताना चाहता था कि आखिरकार हमारे देश के प्रधानमंत्री की उपलब्धियां क्या हैं। आज सेवेंटी फिफ्थ independence day है, लेकिन इंडिपेंडेंस किसकी वजह से मिली ये आपको याद होना चाहिए और साथ में इंडिपेंडेंस का मतलब क्या होता है ये भी पता होना चाहिए। इस पूरे संदेश के साथ इस पूरे वीडियो को यहीं खत्म करना चाहूंगा और कैसी लगी आपको ये वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही अगर पसंद आए तो लाइक के बटन को, Subscribe के बटन को और बेल आइकन को जरूर दबाइए। और हाँ, अगर आपको मीडिया को इंडिपेंडेंट रखना है तो प्लीज आगे आइए और मुझे Donate करने का काम करिए, क्योंकि यूट्यूब ने ऐसी वीडियोस के ऊपर जो पैसे देने हैं वो काफ़ी कम कर दिए हैं और इससे हमारे जैसे लोगों को, पत्रकारों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ऐसे में आपको आगे आना ज़रूरी है और इस टाइम पर हमारा साथ देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन चुका है। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ जाके आप लोग Donate कर सकते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में। A very happy Independence Day to all of you.